फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं सेंट्रिपिटल फोर्स के बारे में। अगर मैं इसकी डेफिनेशन दूं तो वो कुछ इस तरीके से है कि द पुश और pull that moves an object around the circle, यानी कि एक ऐसा पुल या फिर एक ऐसा पुश जो कि किसी ऑब्जेक्ट को किसी सर्कल के अंदर घुमाता है या फिर घूमने पे मजबूर करता है। ठीक है, अब देखिए सेंट्रिपिटल फोर्स को लेकर के हमारे अंदर बहुत सी गलत फहमियां होती है कि जैसे कोई ऑब्जेक्ट है वो जो है किसी चीज को अंदर की तरफ खींच रहा है, मतलब सेंटर की तरफ जा रहा है। अब अगर अंदर की तरफ खींच रहा है तो वो ऑब्जेक्ट जाकर के उससे चिपक जाएगा। भाई फोर्स है तो दोनों एक दूसरे के साथ जाके चिपक जाएंगे ना, अटैच हो जाएंगे। लेकिन ऐसा क्या है इस फोर्स के अंदर कि जो अपनी तरफ खींचता तो है लेकिन साथ साथ उसको एक राउंड के अंदर, एक सर्कल के अंदर घुमाता है। तो अब देखिए, जैसे कि हमें पता है कि जो हम लोग एक्सेलरेशन है, सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है, वो पढ़ चुके हैं, वो इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगा ऊपर वाली में, कि होता क्या है कि एक ऑब्जेक्ट है जो कि घूम रहा है आसपास, ठीक है, और वो जो है सेंटर सीकिंग एक्सेलरेशन करता है। कैसे करता है? क्योंकि उसकी एक वेलोसिटी है, दूसरी वेलोसिटी है, दोनों का वेक्टर एडिशन करोगे तो आपको पता चलेगा कि वो हमेशा अंदर की तरफ एक्सेलरेट करने की कोशिश करता है। ठीक है, ये एक्सेलरेशन हम लोग पढ़ रहे हैं। अब अगर बात हो रही है सेंट्रिपिटल फोर्स की, तो हमें पता है कि न्यूटन सेकंड लॉ से जो फोर्स होता है वो होता है एफ इज इक्वल्स टू में एम ए, ठीक है, या फिर एफ वेक्टर इज इक्वल्स टू में एम ए वेक्टर। अब यहां पर एक्सेलरेशन जो है वो सेंटर की तरफ है, तो हम लोग लिखेंगे centripetal force F C vector is equals to में एम ए सी वेक्टर। ठीक है, ये होगा सेंट्रिपिटल फोर्स। ठीक है, अब मुझे पता है कि जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन है वो अंदर की तरफ है, सेंटर की तरफ है। ठीक है, तो सेंट्रिपिटल फोर्स की डायरेक्शन क्या होगी? ऑब्वियस सी बात है एक्सेलरेशन की डायरेक्शन में ही होगी, क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता है कि मैं फोर्स एक डायरेक्शन में लगा रहा हूं और एक्सेलरेशन दूसरी डायरेक्शन के अंदर हो जाए, है ना। तो इसका मतलब जो फोर्स है वो भी अंदर की तरफ होगा। तो इसका मतलब अगर ये एक सर्कल है और ये ऑब्जेक्ट इसके अंदर घूम रहा है तो एक्सेलरेशन भी इस डायरेक्शन के अंदर है और फोर्स भी इस डायरेक्शन के अंदर है। सिंपल वर्ड्स में कहूं तो लीनियर मोशन के अंदर क्या होता है, जब किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर आप लोग फोर्स लगाते हो तो उसी डायरेक्शन के अंदर एक्सेलरेशन भी होता है ना, तो यहां पर भी वही है। अगर एक्सेलरेशन सेंटर की तरफ है तो फोर्स भी सेंटर की तरफ होगा, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, कोई बहुत बड़ा गणित नहीं है इसमें। ठीक है, तो इसका मतलब अगर मैं इसका फॉर्मूला निकालना चाहूं तो एफ सी वेक्टर इक्वल्स टू में एम ए सी वेक्टर है, और मुझे पता है जो सेंट्रिपिटल एक्सेलरेशन होता है उसको हम लोग लिखते हैं वी स्क्वायर अपॉन में आर, जो कि होता है टुवर्ड्स द सेंटर। तो यहां पर एक ही वैल्यू मैं रख दूंगा तो F C vector equals to में एम वी स्क्वायर अपॉन में आर टुवर्ड्स द सेंटर। अब देखिए ये तो फॉर्मूला हो जाता है, एक बार आप लोग फॉर्मूले को तो छोड़ दीजिए। देखिए centripetal force is not a result of circular motion.
Centripetal force cause circular motion. इस बात को थोड़ा ढंग से समझिए कि लोगों को लगता है, कई लोगों को थोड़ी सी गलतफहमी होती है कि जो सेंट्रिपिटल फोर्स है वो इसलिए डेवलप हुआ है कि कोई चीज़ एक सर्कुलर मोशन के अंदर घूम रही है। अब घूम रही है तो उसकी वजह से फोर्स अंदर की तरफ पैदा होता है, कई लोगों को ऐसा लगता है, जबकि ऐसा नहीं है। सेंट्रिपिटल फोर्स की वजह से सर्कुलर मोशन क्रिएट होता है। सो अब ऐसा नहीं है कि सेंट्रिपिटल फोर्स कोई नया फोर्स है, नहीं। सेंट्रिपिटल फोर्स जो होता है वो एक्चुअली ऐसा फोर्स है जो हम लोग पहले से जानते हैं, जैसे कि ग्रेविटी या फिर टेंशन फोर्स या फिर नॉर्मल फोर्स, कोई भी फोर्स हो सकता है। जिसके लिए मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपके पास एक ऑब्जेक्ट है जो कि अपने एक्सिस के ऊपर घूम रहा है, हालांकि ये आपको अभी घूमता हुआ नजर नहीं आएगा, लेकिन ये घूम रहा है। अब मैं क्या करता हूं कि एक स्ट्रिंग की मदद से दूसरे ऑब्जेक्ट को इससे जोड़ देता हूं। अब आप लोगों को नजर आ रहा है कि ये जो ऑब्जेक्ट है ये इसके सर्कुलर मोशन की वजह से खुद भी सर्कुलर मोशन कर रहा है स्ट्रिंग के साथ साथ, ठीक है, ये बात समझ में आ रही है। लेकिन हो क्या रहा है, हमें मालूम है कि किसी भी इंस्टेंट टाइम के ऊपर इसकी वेलोसिटी कुछ इस तरीके से निकल जाएगी। तो इसका मतलब एक फोर्स है जो इसको बाहर की तरफ खींच रहा है और एक फोर्स है जो इसको अंदर की तरफ खींच रहा है, ठीक है। अब जो फोर्स इसको बाहर की तरफ खींच रहा है वो हो सकता है ग्रेविटी, ठीक है, और जो फोर्स इसको अंदर की तरफ खींच रहा है वो फोर्स होगा स्ट्रिंग के अंदर का टेंशन। जरा गौर से समझिए कि ये एक ऑब्जेक्ट है जो कि इससे अटैच है और ये जो है मोशन कर रहा है, सर्कुलर मोशन कर रहा है। अब ये जो स्ट्रिंग है इसके अंदर का जो टेंशन फोर्स है वो इसको अंदर की तरफ खींच रहा है और उतना ही फोर्स बाहर की तरफ इसको बाहर की तरफ खींच रहा है, तो यानी कि इसका एक पेयर बन गया, ये पेयर्ड फोर्सेस हो गए और उसकी वजह से ये अंदर वाला सेंट्रिपिटल फोर्स डेवलप हो पाया है। समझ रहे हैं आप लोग? देखिए फिजिक्स में सेंट्रिपिटल फोर्स एक्चुअल में एक सूडो फोर्स होता है। सूडो का मतलब होता है बनावटी टर्म। ये कोई नया फोर्स नहीं है, ये क्रिएट हुआ है बाहर की ग्रेविटी की वजह से। इस स्ट्रिंग के अंदर एक टेंशन क्रिएट हुआ और उस टेंशन की वजह से सेंट्रिपिटल फोर्स डेवलप हुआ और सर्कुलर मोशन क्रिएट हो गया। तो अब एक्चुअल में जो सेंट्रिपिटल फोर्स है उसका काम कौन कर रहा है? टेंशन फोर्स कर रहा है। अब ये टेंशन कैसे क्रिएट हुआ? जब कोई बाहर का फोर्स इसको पुल कर रहा है, अपनी तरफ खींच रहा है। अब याद रखिए कि ये टेंशन फोर्स और जो फोर्स उसको बाहर की तरफ खींच रहा है, ग्रेविटी या कोई और, वो एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते। अगर मैं एक फोर्स भी हटा दूं तो दूसरा अपने आप ही खत्म हो जाएगा। समझ रहे हैं आप लोग? मतलब अगर ये पेयर में नहीं रहेंगे तो इनका जो एग्जिस्टेंस है वो खत्म हो जाएगा। देखिए मैंने एक वीडियो पेयर फोर्सेस के ऊपर बहुत पहले बनाई थी जिसका लिंक आपको ऊपर मिल जाएगा। उसमें आपको समझ में आएगा कि जो पोटेंशियल एनर्जी जब क्रिएट होती है, जब स्टोर होती है, तो वहां पर दो फोर्सेस का होना जरूरी होता है, एक कंजर्वेटिव और एक एक्सटर्नल। ठीक है, वो वीडियो आप लोग देखोगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर भी एग्जैक्टली यही हो रहा है, एक फोर्स उसको बाहर की तरफ खींच रहा है, अब ये डायग्राम आप लोग देख सकते हैं, और एक फोर्स अंदर की तरफ खींच रहा है। ठीक है, और दोनों के बैलेंस से सर्कुलर मोशन क्रिएट हो रहा है। तो इसका मतलब सेंट्रिपिटल फोर्स एक सूडो टर्म हुआ।
तो अब यहाँ पर हम लोग एक डायग्राम बना करके देख सकते हैं कि यहाँ पर कितने वेक्टर्स काम कर रहे हैं। कि जैसे एक सर्कल है, मुझे पता है एक्सेलरेशन अंदर की तरफ है तो फोर्स भी अंदर की तरफ है, और अगर किसी इंस्टेंट टाइम पे मैं इसको छोड़ूंगा तो इसकी वेलोसिटी कुछ इस डायरेक्शन में जाएगी, ठीक है। और जब ये सर्कुलर मोशन कर रहा है तो इसका ओमेगा जो है वो आउटवर्ड निकलेगा जब हम लोग एंटी क्लॉकवाइज मोशन कर रहे हैं इस डायरेक्शन के अंदर। तो ओमेगा का वेक्टर, एक्सेलरेशन का वेक्टर, यहाँ पे सेंट्रिपेटल फोर्स का वेक्टर, इस वेलोसिटी का वेक्टर, और साथ ही साथ जो सेंट्रिपेटल फोर्स है उसके जो बिल्कुल विपरीत यानी कि अपोजिट जो फोर्स काम कर रहा है वो ये वाला वेक्टर। तो यहाँ पर कितने सारे वेक्टर्स मिलके एक सिंपल सर्कुलर मोशन को क्रिएट कर रहे हैं। अब सवाल आप लोग एक और पूछ सकते हो कि ये जो टेंशन फोर्स लग रहा है, ठीक है, इसे जो आसपास से घूम रहा है, इसमें टोटल कितना वर्क हो रहा है, मतलब एक फोर्स अंदर की तरफ एक फोर्स बाहर की तरफ, तो वर्क कितना हो रहा है। तो वर्क को इजीली कैलकुलेट किया जा सकता है। तो वर्क इज इक्वल्स में फोर्स मल्टीप्लाई बाय डिस्प्लेसमेंट होता है। फोर्स की जो डायरेक्शन है वो अंदर की तरफ है, मुझे मालूम है, ठीक है। और अगर इंस्टेंट टाइम पे मैं इसे छोड़ देता हूं तो ये बाहर जाएगा इस डायरेक्शन के अंदर। इन दोनों के बीच का जो एंगल है वो कितना है, 90 डिग्री है, ऑब्वियस सी बात है, ठीक है। तो F multiply by D multiply by cos 90। अब कोस 90 की जो वैल्यू होती है वो होती है जीरो। तो इसका मतलब इस टाइम पे जब ये सर्कुलर मोशन कर रहा है तो इस टेंशन फोर्स ने कोई वर्क नहीं किया। इसको और इजीली समझ सकते हो कि अगर कभी आप किसी खाली जगह पे घूमें, मतलब ऐसे घूमना होता है ना कि एक अपनी जगह पे घूमना शुरू करें, तो क्या होगा कि थोड़ी देर के बाद आपके जो हाथ हैं वो अपने आप ऊपर आ जाएंगे, ठीक है, बिल्कुल ऐसे हॉरिजॉन्टली ऊपर आ जाएंगे, आप लोग देख सकते हैं। तो उस समय आप लोगों को पता भी नहीं चलेगा कि हाथ आपके ऊपर आ गए, क्योंकि उस समय आपके हाथ जो हैं वो कोई वर्क नहीं कर रहे होंगे। एक फोर्स इन्हें बाहर की तरफ खींचेगा, एक मसल का टेंशन फोर्स इन्हें अंदर की तरफ खींचेगा, तो आपके हाथ जो हैं वो बिल्कुल फ्री हो जाएंगे, ठीक है। दोनों बराबर फोर्स लग रहे हैं तो उन पे आपको कोई वर्क नहीं करना पड़ेगा, अपने आप ही ऊपर चले जाएंगे, ठीक है। तो ये जो सर्कुलर मोशन होता है उसके अंदर जो स्ट्रिंग होती है, जिनके अंदर जो सेंट्रिपेटल फोर्स होता है, ये एक्चुअल में कोई वर्क नहीं करता है। So here we can say we don't have to do any work to hold something in circular motion, ठीक है। सो फ्रेंड्स ये हो जाता है सेंट्रिपेटल फोर्स का कंसेप्ट। आई होप आपको समझ में आया होगा। अगर इसमें आपको कोई क्वेरी आ रही है बार-बार समझने में, तो मैं आपसे कहूँगा कि जो पिछली तीन वीडियोज़ हैं Rotational Mechanics पे, उनको भी एक बार ढंग से देख लें, और बाकी उसके बाद भी कोई क्वेरी आ रही है तो आप कमेंट सेक्शन के जरिए पूछ सकते हैं। सो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। See you in the next one.